इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा आरपीएससी द्वारा कराए गए फ़र्स्ट ग्रेड एग्जाम 2011 के पेपर का एनालिसिस करूंगा, जो कि जीके का पेपर का एनालिसिस करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना। डेली आपको एक पेपर का एनालिसिस यहाँ करवाया जाएगा, इसलिए आप चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो जीके के 2011 में पूछे गए क्वेश्चन देखने से आपको ये पता चल जाएगा कि फ़र्स्ट ग्रेड में क्वेश्चन किस टाइप से बनते हैं और हो सकता है प्रीवियस ईयर से एक दो क्वेश्चन रिपीट भी हो जाए। तो पहला क्वेश्चन है, इलाहाबाद स्थित अशोक का स्तंभ साम्राज्य के संबंध में सूचना देता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चार में से कौन सा राइट आंसर है, समुद्रगुप्त इसका राइट आंसर हो जाएगा कि इलाहाबाद स्थित अशोक का स्तंभ साम्राज्य के संबंध में सूचना देता है समुद्रगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र आपका था तक्षशिला। नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्मगुप्त द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पद्मगुप्त द्वारा रचित जो ग्रंथ है वो था आपका नव सहस्रांक चरित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, हो सकता है एग्जाम में इस बार ऐसे पूछ ले कि नव सहस्रांक चरित्र किसके द्वारा रचा गया है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पद्मगुप्त। यानी कि प्रीवियस क्वेश्चन को भी घुमाकर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीजक किसके द्वारा रचित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बीजक कबीर द्वारा रचित है। तो एग्जाम में उल्टा भी पूछ सकते हैं, कबीर द्वारा इनमें से कौन सा रचित है, आपको ऑप्शन में बीजक दे दे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न चित्रकारों में से किसे श्री कलम की उपाधि अकबर द्वारा दी गई थी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अब्दुल समद को श्री कलम की उपाधि अकबर द्वारा दी गई है। तो क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि अब्दुल समद को श्री कलम की उपाधि किसने दी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अकबर ने। या फिर पूछ ले अब्दुल समद को कौन सी उपाधि अकबर द्वारा दी गई थी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा श्री कलम। यानी कि आपको तीनों याद रहना चाहिए, श्री कलम, अकबर और अब्दुल समद। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर पंद्रह सौ सड़सठ में अकबर द्वारा चित्तौड़ दुर्ग के घेराव के समय मेवाड़ का राणा कौन था? यानी कि जब अक्टूबर पंद्रह सौ सड़सठ में चित्तौड़ दुर्ग का अकबर ने घेराव किया था उस समय मेवाड़ का राणा कौन था? तो पंद्रह सौ सड़सठ में मेवाड़ का राणा कौन था? उदय सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा शिवाजी का राज्याभिषेक सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किसकी असफलता के बाद भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा क्रिप्स मिशन की असफलता के बाद भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदू और मुसलमानों की एकता स्थापित करने के संबंध में ऐसा अवसर अगले सौ वर्षों तक नहीं मिलेगा, खिलाफत आंदोलन के संबंध में किसने सोचा था? तो हिंदू और मुसलमानों की एकता स्थापित करने के संबंध में ऐसा अवसर अगले सौ वर्षों तक नहीं मिलेगा, खिलाफत आंदोलन के संबंध में ऐसा किसने सोचा था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऐसा गांधी जी ने सोचा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार रहे? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष दो बार रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रशेखर आजाद की कहाँ गोली मारकर हत्या की गई है? यहाँ गोली मारकर उन्होंने खुद ने ही अपने आप को गोली मारी थी, तो वह जगह कौन सी थी आपकी? इलाहाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, विदेशी शासन कितना भी अच्छा क्यों ना हो वह स्वराज्य की बराबरी नहीं कर सकता, इस कथन में किसके विचार अभिव्यक्त होते हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा विदेशी शासन कितना भी अच्छा क्यों ना हो वह स्वराज्य की बराबरी नहीं कर सकता, इस कथन में दयानंद सरस्वती के विचार अभिव्यक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजमेर में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना किसने की? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अजमेर में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना विजय सिंह पथिक द्वारा की गई है। तो एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है कि राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कहाँ की गई, तो आपको पता होना चाहिए अजमेर में। क्वेश्चन वापस घूम के भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1927 में कुंवर मदन सिंह के नेतृत्व में किसानों ने कहाँ आंदोलन किया? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 1927 में कुंवर मदन सिंह के नेतृत्व में किसानों ने करौली में आंदोलन किया। तो क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि कुंवर मदन सिंह के नेतृत्व में किसानों ने करौली में आंदोलन कब किया? तो आपको पता होना चाहिए 1927 में। या फिर किसानों ने 1927 में करौली में किसके नेतृत्व में आंदोलन किया? तो आपको पता होना चाहिए कौन है, कुंवर मदन सिंह। यानी कि क्वेश्चन कैसे भी बार बार घुमाकर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने अपने यहाँ शरण दी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह को मेवाड़ के कोठारिया स्थान में सामंत ने अपने यहाँ शरण दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो पॉइंट चार सात बार प्लस तीन पॉइंट पाँच तीन बार प्लस जीरो पॉइंट जीरो पाँच बार इक्वल टू कितना होगा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसका आंसर होगा छः पॉइंट जीरो छः बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स की पावर चार प्लस वन में क्या जोड़ा जाए कि वो एक्स प्लस वन से पूर्ण विभाजित हो जाए? जब हम एक्स की पावर चार प्लस वन में माइनस दो ऐड कर देंगे, उसके बाद हल करके देखें तो वो एक्स प्लस वन से पूर्ण तरह से विभाजित हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अनुपात रहित संख्या का दशमलव स्वरूप हमेशा होगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एक अनुपात रहित संख्या का दशमलव स्वरूप हमेशा होगा, अंतर्रहित और पुनरावर्ती रहित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, के के किस मान के समीकरणों का समूह k x plus two y equal to five और three x plus y equal to one का एक ही परिणाम होगा? तो आपके यहाँ के बराबर छः रखने से भी क्या एक ही परिणाम होगा? नहीं होगा। क्या के की वैल्यू छः के इक्वल या छः से ज़्यादा रखे तो होगा? नहीं होगा। क्या के की वैल्यू छः से कम या इक्वल रखे तो, तो भी नहीं होगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके डिलीट कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि सात इंटू तीन भाग आठ का मान अस्सी माने तो आठ भाग दो इंटू नौ का मान क्या होगा? यानी कि या इंटू और भाग का रिप्लेसमेंट भी हो सकता है या चेंज भी हो सकता है, जोड़ या घटाव में। यानी कि कैसे कैलकुलेट किया कि मान अस्सी आना चाहिए और वही प्रोसेस आपको रखना है इसमें, और उसके बाद आपके मान क्या आता है उसका जवाब देना है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक श्रेणी ए एक बटा दो, तीन बटा चार, पाँच बटा आठ, सात बटा सोलह में ए का मान ज्ञात कीजिए, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए का मान माइनस एक। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन one minus x square zero के लिए एक्स के सभी मानों को, ऑप्शन चार दिए हुए, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, एस एक्स के सभी मानों को डिस्क्राइब करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रित लिपियों से प्राप्त आंकड़ों को क्या कहा जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मुद्रित लिपियों से प्राप्त आंकड़ों को द्वितीयक आंकड़े कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बहुलक सीमांत आंकड़ों से प्रभावित होते हैं, माध्यिका का मान आवर्ती चित्र से प्राप्त हो सकता है, बहुलक का मान सभी आंकड़ों पर निर्भर नहीं करता, या यह सभी सही है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बहुलक का मान सभी आंकड़ों पर निर्भर नहीं करता। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो धनात्मक संख्या x और y का समांतर माध्य उनतीस पॉइंट पाँच है, यानी कि x प्लस वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी? उनसाठ। यदि एक तीसरी संख्या z को भी इसमें सम्मिलित कर दिया जाए और संयुक्त समांतर माध्य बीस पॉइंट पाँच है, यानी कि बीस पॉइंट पाँच को तीन से गुणा करना है और किसमें से घटा देना है? उनसाठ में से। जो वैल्यू बची रहेगी वही आपकी तीसरी संख्या होगी, जिसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो पॉइंट पाँच, सी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परीक्षा में दस छात्रों के निम्नलिखित प्राप्तांकों का माध्यिका दिया हुआ है, निम्नलिखित प्राप्तों का माध्यिका है, आपको माध्यिका ज्ञात करनी है। दस छात्रों के प्राप्तांक दिए हुए बाईस, छब्बीस, चौदह, तीस, अठारह, ग्यारह, पैंतीस, इकतालीस, बारह, बत्तीस, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा सत्ताईसवें का बी, चौबीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, बादल का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बादल का पर्यायवाची शब्द है नीरद। नेक्स्ट क्वेश्चन, धन को व्यर्थ खर्च करने वाला इस वाक्यांश के लिए एक शब्द है, यानी कि धन को बेमतलब के ही खर्च कर रहा है, व्यर्थ के खर्च कर रहा है, तो उसे हम कहते हैं अपव्यय। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अपव्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ी वस्तु से संतोष न होना किस लोकोक्ति का अर्थ है? ओस के चाटे प्यास नहीं बुझती, इसका अर्थ यही होता है कि थोड़ी वस्तु से संतुष्टि नहीं मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं उस समास को क्या कहते हैं? बहुव्रीहि, द्वंद्व, अव्ययीभाव या तत्पुरुष। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा द्वंद्व समास होते हैं जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं कल पहुंच रहा हूं, the above sentence can be into English, English में से क्या कहेंगे? मैं कल पहुंच रहा हूं, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तैंतीसवें का आपका राइट आंसर हो जाएगा A, I am reaching tomorrow. Next question, the meeting at six o'clock, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा एडजर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन, I am Khalistan about my success, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका कॉन्फिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद में महाभियोग की कार्यवाही प्रारंभ होने के पूर्व ही किस न्यायाधीश ने अपना त्यागपत्र दे दिया? आपके पास ऑप्शन है V Ramaswamy, Soumitra Sen, P D Dinakaran या सी पद्मनाथन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसवें का P D Dinakaran. Next question, Rajasthan के किन जिलों में पुलिस कमिश्नर व्यवस्था लागू की गई है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सैंतीसवें का भी सी, राजस्थान के जयपुर और जोधपुर जिलों में पुलिस कमिश्नर व्यवस्था लागू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस शहर को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के लिए चिन्हित किया गया है? तो आपका राइट आंसर होगा जयपुर, भरतपुर, जोधपुर और उदयपुर में राइट आंसर हो जाएगा। जोधपुर में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के लिए चिन्हित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओपरा विनफ्री जिसने जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल 2022 में भाग लिया किस देश से संबंधित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उनचालीस का यूएसए, यानी कि ओपरा विनफ्री है, इनका संबंध यूएसए देश से है। इसका इसलिए पूछा गया क्योंकि इन्होंने जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल 2022 में भाग लिया था। तो ये करंट के क्वेश्चन है, ये पिछले वाले नहीं पूछे जाएंगे, आपके 2021 और 22 से ही पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 2011 में किस नए राज्य का उद्भव हुआ है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चालीसवें का दक्षिण सूडान का 2011 में उद्भव हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमास है एक सामाजिक संगठन, आतंकवादी संगठन, यूनेस्को का एक गठन या राजनीतिक दल? तो आपका इकतालीसवें का राइट आंसर हो जाएगा एक राजनीतिक दल है हमास। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान के किस शहर में अमेरिकी नौसेना ने ओसामा बिन लादेन की हत्या की है? ओसामा बिन लादेन की हत्या पाकिस्तान के एबटाबाद में की थी। कहाँ की थी? एबटाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्म विभूषण होमी व्यारावाला के हाल ही में समाचारों में रहने का कारण क्या था? आपके पास ऑप्शन है मृत्यु के कारण, जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में भागीदारी के कारण, दुर्घटना के कारण, ये यूएनओ में भारत का प्रतिनिधित्व करने के कारण। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मृत्यु के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2011 का राष्ट्रगान जनगण मन के लिए क्या महत्व है? ये इसकी रचना का पिचहत्तरवां वर्ष है, ये इसके प्रथम गायन का पिचहत्तरवां वर्ष है, ये इसके प्रथम गायन का सौवां वर्ष है, या इसके प्रथम गायन का एक सौ पच्चीसवां वर्ष है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यह इसके प्रथम गायन का सौवां वर्ष है, इसलिए वर्ष 2011 का राष्ट्रीय गान जनगण मन का महत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के अगले राष्ट्रपति के निर्वाचन की निश्चित की गई तिथि है 19 जुलाई 2012, 25 जुलाई 2012, 30 जुलाई 2012, 15 अगस्त 2012। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 19 जुलाई 2012। ये करंट के क्वेश्चन ये रिपीट नहीं होंगे बल्कि 2021-22 के पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रासायनिक रूप से जंग क्या होती है?
रासायनिक केमिकल रूप में देखा जाए तो जंग क्या है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जंग एक आयरन ऑक्साइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना। ओजोन की सांद्रता को नापने वाली इकाई को क्या कहा जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ओजोन की सांद्रता को नापने वाली इकाई को कहते हैं डेप्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो या दो दो या अधिक समान परमाणु जुड़कर बनाते हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दो या अधिक समान परमाणु जुड़कर बनाते हैं यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो या दो से अधिक अणु मिलकर यौगिक बनाते हैं। समर्थ का जीवन का प्रतिपादन किसने किया था? समर्थ का जीवन का प्रतिपादन किसने किया? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा समर्थ का जीवन का प्रतिपादन किया था डार्विन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राणी जो काजीरंगा अभ्यारण्य में पाया जाता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा काजीरंगा अभ्यारण्य में पाया जाता है गेंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन थे? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे doctor B R Ambedkar. Next question, भारतीय संविधान के भाग तीन को कितने संविधान की अंतरात्मा कहा है? किसने संविधान की अंतरात्मा कहा है भाग तीन को? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय संविधान के भाग तीन को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की अंतरात्मा कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद से क्या तात्पर्य है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा संसद से तात्पर्य राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने कार्य के निष्पादन में किसे स्वविवेक के अनुसार कार्य करने की शक्ति प्राप्त है? वैसे तो स्वविवेक कार्य करने की शक्ति राष्ट्रपति को भी प्राप्त है, राज्यपाल को भी प्राप्त है, लेकिन इन दोनों की तुलना करें तो सबसे ज्यादा किसे प्राप्त है? राज्यपाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस संविधान संशोधन ने नव पंचायती राज व्यवस्था स्थापित की है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भारत ने तिहत्तरवें संविधान संशोधन में नव पंचायती राज व्यवस्था स्थापित की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जावर खाने समीप स्थित है, किसके समीप स्थित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जावर खाने आपके उदयपुर के समीप स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 में राजस्थान की साक्षरता कितनी थी? तो दो, दो हज़ार ग्यारह में जो राजस्थान की साक्षरता थी वो आपकी थी छियासठ पॉइंट एक परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में पहला वस्त्र उद्योग स्थापित किया गया था कब? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में पहला वस्त्र उद्योग स्थापित किया गया था अठारह सौ उनानबे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, छप्पन मैदान कहाँ स्थित है? तो जो राजस्थान के दक्षिणी भाग है वहाँ छप्पन मैदान स्थित है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिणी राजस्थान। एंड लास्ट क्वेश्चन, चौरासी खंभों की छतरी कहाँ स्थित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चौरासी खंभों की छतरी आपके बूंदी में स्थित है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना, डेली आपको एक पेपर एनालिसिस करवाया जाएगा।